दिल्ली की सबसे रोचक सीट उत्तर पूर्वी दिल्ली सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार कन्हैया कुमार हमारे साथ हैं। कन्हैया, आज परीक्षा की घड़ी है और दोपहर हो चुका है, क्या फीडबैक है आपके पास और किस मुद्दे पर लगता है आपको कि लोग आज वोट करें?
दिल्ली की सातों सीट रोचक है और देश का 543 सीट रोचक है। इस तरह से जो है हम लोग ना एक सीट को दूसरे के खिलाफ जो है कम रोचक ज़्यादा रोचक ना बनाएं। दूसरा, आपने कहा कि आपकी परीक्षा है, मेरी परीक्षा नहीं है। अभी ये देश में लोकतंत्र की अग्नि परीक्षा है और उस अग्नि परीक्षा में हम संविधान के राह पर चलकर संविधान को और लोकतंत्र को बचाते हैं कि नहीं बचाते हैं। जो हमारे ऊपर तानाशाही थोपी जा रही है, जिस तरीके से विपक्ष का गला दबाया जा रहा है, आपने देखा, आप भी इंटरव्यू किए होंगे हमारे जो अपोजिशन में हैं, दो बार के सांसद हैं, मुझे गाली देने के अलावा जो है पूरे कैंपेन में उन्होंने और कुछ नहीं किया है। दस साल से सांसद वो हैं और गाली मुझे देते हैं।
आप कह रहे हैं आपकी परीक्षा नहीं, संविधान और लोकतंत्र की परीक्षा है।
लोकतंत्र की अग्नि परीक्षा है, लोकतंत्र का महापर्व है, लोग उसमें पार्टिसिपेट।
फीडबैक क्या मिला है? एक बज रहा है, सुबह सात बजे से वोटिंग हो रही है, फीडबैक क्या है आपके पास?
मैं तो घूम रहा हूँ,
क्या फीडबैक मिल रहा है आपको, क्या नब्ज आप पकड़ पा रहे हैं?
मैं बस वोटर से मिल रहा हूँ और जो है मुझे लगता है कि वोटर किसी प्रत्याशी को मुंह पे तो कहते नहीं कि आपको वोट नहीं देंगे, तो सब अच्छे से मिल रहे हैं, मुस्कुरा के मिल रहे हैं। बाकी उतनी बेसब्री मुझे है नहीं। चार चार तारीख को पता
मनोज तिवारी के लिए आप कह रहे हैं कि दो बार के सांसद है, काम नहीं किया, लेकिन अभी भी वो जो उनकी उनकी लाइन है वो कह रहे हैं राम को लाए हैं लोग उनको लाएंगे, ये इस नाम पर चुनाव है। कन्हैया, इसका मुकाबला आपने कैसे किया है और क्या लगता है आज आप कैसे करेंगे?
कब पैदा हुए मनोज तिवारी, किस ईस्वी में पैदा हुए? राम जी त्रेता युग में आए थे। ये इनका अहंकार है, इसको समझ लीजिए। इनके एक प्रवक्ता कहते हैं मोदी जी देश के बाप हैं, वही प्रवक्ता कहते हैं कि भगवान जगन्नाथ मोदी जी के भक्त हैं। ये नारा लगाते हैं 2014 में। हम लोग और आप लोग घर में क्या कहते हैं? हर हर महादेव। ये कहते हैं हर हर मोदी, मतलब ये आप महादेव से ऊपर हैं। ये इनके सत्ता का अहंकार है और उसी अहंकार के चलते हम सबको, आपको राम जी लाए हैं, इनको राम जी लाए हैं, हम सबको राम जी लाए हैं, इस सृष्टि को राम जी ने बनाया है। आप कैसे राम जी को ला सकते हैं?
उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता किसको लाएगी?
उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता उसको लाएगी जो उनका, उनके लिए काम लाए, उनके लिए रोजी रोजगार लाए, उनका जो है नाला ठीक कराए, उनकी सड़कें बनवाए, उनके स्कूल देख रहे हैं कितना सुंदर स्कूल है। ऐसा स्कूल जो है उत्तर पूर्वी दिल्ली में और बने और सेंट्रल स्कूल खुले।
जाहिर सी बात है आप दावा करेंगे। एक अभी अभी की बात है, फवाद चौधरी पीटीआई के नेता हैं पाकिस्तान के, उन्होंने अरविंद केजरीवाल, फवाद चौधरी इमरान खान की पार्टी के नेता हैं, उन्होंने एक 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 ट्वीट किया है अरविंद केजरीवाल जी के पक्ष में।
कौन है फवाद मुझे नहीं पता है। चुनाव दिल्ली में हो रहा है और आप फवाद खान पे,
बीजेपी अब उसको मुद्दा बना रही है, कह रही है कि पाकिस्तान से किया गया केजरी, केजरीवाल के लिए वोट, वो आपके गठबंधन के सहयोगी हैं।
हमको तो लगता था कि फवाद, फवाद खान तो कोई एक्टर है, आप पता नहीं लीडर
फवाद चौधरी, फवाद चौधरी इमरान खान की पार्टी के नेता,
नहीं पता है हम लोगों को। मेरा जी के थोड़ा कमज़ोर है। हमको ये पता है कि दिल्ली में जो है ना सात सीट है, छः सीट पे बीजेपी ने कैंडिडेट बदल दिया। क्यों बदल दिया? काम नहीं कर रहे थे, निकम्मे थे।
जहां नहीं बदला वहां बदल देंगे।
वहाँ जनता बदल देगी, बाकी जगह भी बदल देगी। और परिवारवाद पे भाषण देते हैं। तो सुषमा स्वराज जी की ही लड़की है ना, माता जी का नाम सुषमा स्वराज ही है ना, कंफर्म कर लीजिएगा। तो परिवारवाद है कि नहीं है? मेरा नाम कन्हैया, वो बांसुरी बताइए, ठीक है ना। परिवारवाद है कि नहीं है जरा ही पूछ लीजिएगा। कहाँ इधर उधर चले जाते हैं, यहाँ दिल्ली में खड़े हैं, दिल्ली के लोगों का सवाल है।
प्रधानमंत्री आज बिहार में, प्रधानमंत्री आज बिहार में,
और एक बात एक बात देखिए, ये सीधे सीधे दिल्ली में रहने वाले जो करोड़ों लोग हैं ना, आप भी दिल्ली में ही रहते हैं, ये आपका अपमान है। इस देश में रहने वाले जो लोग हैं उनका अपमान है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी जो है बासठ सीट जीती है, तो मेजोरिटी में है। उससे पहले जो है सड़सठ सीट जीती थी, अभी एमसीडी का चुनाव जीती है। तो मतलब जो है इस, इस सब वोटर को गाली दे रहे हैं ना वो।
आप उस बात का जवाब दे रहे हैं जो अमित शाह ने कहा कि पाकिस्तान में ज्यादा समर्थक है आम आदमी पार्टी।
वो जवाब देने का ज़रूरत नहीं है। जवाब वो दें कि खाते में पंद्रह लाख क्यों नहीं आया, दो करोड़ नौकरी क्यों नहीं मिली, उनका बेटा बीसीसीआई का सेक्रेटरी बना, देश की जनता को नौकरी नहीं मिला।
कन्हैया, आज पाटलिपुत्र बिहार में प्रधानमंत्री ने जनसभा को संबोधित किया, दो तीन बड़ी बातें कही, मैं चाहता हूं आप उस पर रिएक्ट करें। सबसे बड़ी बात पीएम ने कही, <laughs> हाँ हाँ, बड़ी बा, बड़ा बड़ा बयान है, बड़ा बयान है, अब सुन लीजिए।
बड़ी बात कही है, कंफर्म है, छोटी बात नहीं की है ना।
उन्होंने कहा है कि मोदी के लिए संविधान सर्वोपरि है, IndiaAlliance अगर अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है IndiaAlliance को तो वो वहां जाकर मुजरा करें, ये प्रधानमंत्री के शब्द हैं। वो जो करें, मैं एससी एसटी ओबीसी आरक्षण के लिए जब तक जान है खड़ा हूं।
अरे वो पता है, पता पता है वो क्यों मुजरा का बात बोले हैं।
क्या जवाब देंगे आप?
अभी अभी मंडी से आए हैं तो जो है ना पाटलिपुत्रा में गए तब भी जो हमको लगता है कि उनकी आत्मा जो है ना मंडी में ही रह गई थी। कोई बात नहीं है, इस तरह की भाषा नहीं, ये तो प्रधानमंत्री से पूछिएगा, वो आपको इंटरव्यू नहीं देंगे, दिक्कत यही है।
ये आप ए, आप विवादित विवादित बयान दे रहे हैं। नहीं, मंडी का मुजरा से क्या कनेक्शन?
नहीं नहीं, उनका क्या कनेक्शन है कि जो है मुजरा की बात कर रहे हैं। लोकतंत्र है ना, आप हमसे पूछिएगा हमने क्या काम किया, हम आपसे पूछे कि आपने क्या काम किया। आप अपना संकल्प पत्र लेकर के आइए, हम अपना जो है गारंटी कार्ड लेकर के आएंगे, दोनों का सामने।
वो कह रहे हैं इंडिया गठबंधन में म्यूजिकल चेयर है पीएम पोस्ट को लेकर, हर साल एक नया पीएम बनाया जाएगा, ये पीएम का आरोप।
अच्छा, उनको बहुत पता है हम लोगों के बारे में, लेकिन उनको ये पता है कि नहीं कि एक घंटे में दो नौजवान आत्महत्या कर लेता है, देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है, पेट्रोल का दाम मालूम है कि नहीं, पचास रुपये लीटर उनको सब महंगा लगता था, सौ रुपये लीटर सस्ता लगता है, ये मालूम है कि नहीं है। देखिए, चिंता जो है ना IndiaAlliance की छोड़ करके उनको इंडिया की करनी चाहिए, जिसके वो दो बार के प्रधानमंत्री हैं। कहाँ इधर उधर की बात करते हैं। कितना अच्छा लगता था प्रधानमंत्री जी के मुंह से, कितना सुंदर लगता था, मन आनंदित होता था जब वो बुलेट ट्रेन की बात करते थे। बताइए, बुलेट ट्रेन से बफेलो पे आ गए हैं, समझ रहे। तो आगे बढ़ना चाहिए ना देश।
उन्होंने ये भी कहा है कि चुनाव अब निपटने वाले हैं, अगर IndiaAlliance के नेता ईवीएम पर सवाल खड़े करते हैं, यानी समझ लीजिए कि एग्जिट पोल में क्या आने वाला है।
तो एक उनके नरसिम्हा साहब उन्हीं के जो है ना नेता थे, उन्होंने ईवीएम के ऊपर सबसे पहले किताब लिखा है अंग्रेजी में। तो मैं कहता हूं कि अगर वो इतना सीरियस हैं इस बात को लेकर के, ईवीएम अगर इतनी पवित्र चीज़ है तो उनको सबसे पहले उसको पार्टी से निकालना चाहिए।
तो करें आप कॉन्फिडेंट है और सातों सीटें आपको लगता है इस बार IndiaAlliance यहाँ दिल्ली में जीतेगी?
नहीं, हम ज्योतिषी नहीं हैं, हम इस बात से कॉन्फिडेंस नहीं है, हम किसी के लिए जब ये बात नहीं कहते हैं।
हाँ, अपने लिए
ये तय करेगा लोकतंत्र में लोग। अगर हम ये बात कह रहे हैं ना, इसका मतलब हम लोगों को, वोटर को अंडरमाइन कर रहे हैं।
कितनी सीटें आप? बस खत्म है चुनाव, अब एक आखिरी चरण बाकी है आज के बाद।
वो चार सौ नहीं आ, ला रहे हैं ना, ये सवाल उनसे पूछिए।
आप लोग दो सौ बहत्तर ला रहे हैं।
नहीं, हम लोग वो सब नहीं कह रहे हैं, हम लोग सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हम इस देश के लिए पांच पांच न्याय और 25 गारंटी लेकर के आए हैं। हमको आप आशीर्वाद जिस तरह से दे रहे हैं, इसको अगर आप वोट में तब्दील कीजिएगा तो हम इस गारंटी को लागू करेंगे। महालक्ष्मी योजना के तहत इस देश की गरीब महिलाओं के खाते में सीधे साढ़े आठ हज़ार रुपया प्रति महीना पहुंचाएंगे। इस देश के भीतर जो 30 लाख नौकरियां खाली हैं उसको भरेंगे। इस देश में अगर बड़े कॉरपोरेट का कर्जा माफ़ हो सकता है तो हम स्टूडेंट लोन माफ़ करेंगे। हम काम की बात कर रहे हैं, 400, 500, 50 ये सब नहीं कह रहे हैं।
ठीक है कन्हैया, चार तारीख को तय होगा।
जनता चार तारीख को तय कर देगी।
शुभकामनाएं आपको। आज चुनाव का दिन है, चार जून को देखेंगे उत्तर पूर्वी दिल्ली सीट पर क्या होता है, दिल्ली में क्या होता है, देश में क्या होता है। कैमरा पर्सन वेद पांडे के साथ जैनेन्द्र, ABP News, दिल्ली।